ये वीडियो तब ही देखना जब इस वीडियो को देखने के बाद जो डिसीजन लोगे उस डिसीजन पे टिक सको अगर सक्सिस अराम के साथ कॉंप्लिमेंटरी चाहिए तो जाकर अराम कर लो और इस वीडियो की देखने की जगे है कोई काला सुप आज के ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो लाइफ में कुछ पाने के लिए स्ट्रगल कर रहे है लाइफ में उनकी कोई ड्रीम है और उस द्रीम तक पहुंचने के लिए उस ड्रीम को जीने के लिए वो अपने बॉडी का अपने दिमाग का अपनी हर चीज़ का पूरा का पूरा एफर्ट लगा रहे है ये वीडियो आज हो लोगों के लिए है मैं आपको अज एक चीज़ बताता हूँ whether you are a man, you are a woman, you are a girl, you are a boy चाहे आप इंसान हो, चाहे आप जानवर हो लाइफ पे एक ना, एक दिन ऐसा टाइम आएगा जब आप जाके दिवार से टकराओगे, जब आप अपने एम की तरफ भाग रहे होगे वो दिवार आपके फेथ की, आपके एम को लेके सीरियसनेस की टेस्टिंग होती है कोई भी इंसान इतनी तकलीफ जेल के, इतनी परिशानी जेल के, राते जखके, रोके, पेन को जेल के इसलिए आगे नहीं आया होता है इसलिए आगे नहीं आये होते हो कि कोई एक particular दीवार एक तकलीफ आपको वापिस जाने पे मजबूर कर दे इतना आगे आए हो तो reward तो लेके ही जाना है reward के लिए उस दीवार को कूदना पड़ता है उस problem उस तकलीफ को जेल कर आगे बढ़ना पड़ता है एक story सुनाता हूँ मैं आपको आज एक story सुनाता हूँ शायद आपने पहले भी सुनी होगी एक school में एक project चल रहा था उस project में एक caterpillar था उस caterpillar को एक चोटे से जार में बंद कर रखा था साथाट बच्चे खड़े थे और एक professor खड़े थे वो professor और बच्चों से बोलते हैं बिटा ऐसा है आज मैं आपको life का बहुत बड़ा lesson दोगा लेकिन मेरी बात एक्दम ध्यां से सुरना और उस बात को पूरा करना बच्चे कहते हैं बिलकूर सर आप जो बोलो के वो ही करेंगे टीचर की तो बात बच्चा मानने की एक्टिंग करता ही है वो बोलते है ठीक है ये जो caterpillar है मैं अभी जा रहा हूँ 15 मिनिट बाद वापस आओगा कोई इसको किसी भी condition में टाच नहीं करेगा तो बच्चे बोलते सर ये क्या लेशन हुआ ये तो है ऐसे ही रहेगा टीचर बोलता है नहीं जस वीट एग ऊज़च मधने ठीक है सर आप जैसा बोलोगे वैसे ही करते हैं जाते हैं प्रोफेसर, चले जाते हैं, बच्चे देट कर रहे होते हैं, देखते हैं, वो केटरपिलर तडपने लगता है, तडपने लगता है, अंदर एकदम से इदर उचले लगता है, तडपने लगता है, बच्चे सोचते हैं, यह क्या हो रहा है, तो मर जाएगा, इक बच जेलने थे और अगर जेल जाता बेना किसी सपोर्ट के तो वो आज उड़ जाता उड़ जाता कैटरपिलर जब मरने वाला होता है वो तड़पता है वो अपने पंक निकाल के बाटरफलाई में कालवाट होके उड़ जाता है ये नेचर का फिनामेना है तो ये आपकी life पे भी applicable होता है ये life जो है ये एक battle की series है बहुत सारे battle connect करके ये life बनती है वो battle आपको हर point पे जीतने होते है क्योंकि आप हर battle को जीत के next battle के लिए तैयार होते हो ये nature का फिनामेना है और जो वो battle में अपने आपको loser मार लेता है या इधर उधर का support मार लेता है उसका खेल वहीं उसी point पे खतम हो जाता है उसकी life वहीं उसी point पे full stop लग के बरवाद हो जाती है मैं यहां इस point पे इसलिए नहीं पहुंचा because I was the strongest, I was the fastest, I was the most talented person ऐसा नहीं है मैं नहीं बोलता है मैंने दुनिया में सबसे जादा struggle देखा है, सबसे जादा artwork की है नहीं बोलता है but मेरे अंदर हमेशा आज भी एक चीज़ जिन्दा है, वो है fighting in his spirit I kept on fighting, fighting, fighting and fighting, मैंने अपनी life का चाहे कोई भी issue हो, चाहे वो academic हो, चाहे वो कोई भी issue हो चाहे वो physical हो, चाहे वो कोई भी issue हो, मैं लड़ा हूँ और उस battle को बिना हर्माने, जीता हो आपकी life में बहुत सारे battles आते हैं, whether it is your academic battle, carrier बनाने का battle है whether it is your personal, emotional battle that can be, you have to move on from a very harsh breakup, your family issues, your monetary issues, you want to set up a business, आपको a business set up करना है आप नहीं कर पा रहे हो, the battle can be anything, but you have to fight for each and every battle अपनी जाल लगा कि वो battle को जीतना होता है, क्योंकि वो battle आपको next उपर वाले battle के लिए तैयार करता है राजा होते थे ना पुनाने जमाने में एक छोटा battle जीत के next battle के लिए जाते थे क्योंकि वो उपर देखते थे, वो उचा देखते थे, हमारी life में बहुत साले battle की series है वो जीतना है आपको और बार बार जीतना है, आप यह नहीं कह सकते, आज मैं यहां पहुँच गया, आज मैंने यह exam निकार लिया, आज मैंने इस चीज़ को move on कर लिया, अब आगे मुझे कोई tension problem नहीं मिलेगी, अगर आप यह मानते हो तो आप बेकूफो, ऐसा नहीं होता है, you have to fight each and every moment, अगर आप fight नहीं करोगे तो आपकी life वहीं रुक जाएगी और आप सड़ जाओगे, रखा हुआ पानी भी सड़ता है, खराब होता है, you have to fight for each and every battle, आगे बढ़ना है तो fight करनी पड़ेगी और आपके अंदर यह दम है, you have each and everything, यहां दुनिया में कोई भी ऐ कोई भी ऐसी चीज, कोई भी ऐसा इंसान नहीं है, जो आपको नीचे गिराके दफ ना दे, कोई नहीं है, आपके अंदर हर चीज के साथ लड़ने की और उस चीज को हराने की ताकत है, सिर्फ और सिर्फ अपने अंदर उस ताकत को, उस भरोसे को जगाओ, चुकि यह life आप किसी चीज, किसी relationship को दिया, किसी भी point को दिया, अब मुझे problem हो गई, या मुझे को तकलीफ मिल गई, तो मैं अपनी आने वाली जिन्दकी बरबात कर दो, या मैं पीछे भाग जाओ, नहीं, ऐसा नहीं होता है, you have to work for yourself, आपको करना ही पड़ेगा, आपको करना पड़ेगा है, वो तो सब कर लेते हैं, अगर सब ये चीज कर लेते, तो सब कोई successful नहीं हो जाते, आपको सब की category से उठके, उस category में पहुचना है, कि आप बोल सको, कि मैंने कुछ किया है, या बोल नहीं सको, तो अपने अंदर feel कर सको, कि हाँ, मैंने कुछ तो जिन्दगी में किया है, अलाग अट की दुनिया से, समझ में आ रहा है, हर कोई राजा नहीं होता, राजा एक ही होता है, लेकिन वो एक बनने के लिए spirit होनी चाहिए, king की spirit होनी चाहिए, और king की spirit होती है, कि मैं मर जाओंगा, लेकिन battle नहीं हारूँगा, आपको वो spirit अपने अंदर जगा क जितना आगे बढ़ोगे, जितने battle जीतोगे, उतने जादा difficult situation आगे life में मिल सकती है, लेकिन आपको उस situation के लिए अपने आपको हर stage पे prepare करते चलना है, अपने आपको हर stage के लिए तयार करते चलना है, अपने आपको mentally समझाते हुए चलना है, दिमाग को control करते हुए चलना ह जिसके पास दो option होते हैं यार ये नहीं तो ये सही, तो ये सही वाला option ज्यादा सही लगता है, क्योंकि ये बिलकुल भी सही नहीं होता है, जो असान होता है, अमें वो करने में ज्यादा असानी लगती है, लेकिन अगर असानी के साथ success चाहिए, बेटा तो जाके सोजाओ, लेट के कवर नहीं होता अगर आराम चाये तो सो जाओ, लेट जाओ, काट लो जिंदगी, वेस्ट करो जिंदगी, बाद बार नहीं मिलेगी, कुछ बनो, कुछ करो अचीव, जो दिमाग में है, उसको सचाई मिलाके सामने खड़ा करो, उसको सचाई मिलाके सामने खड़ा करो, तब देखके बोलोगे कि यार यह सोचा था, आज मैंने सामने, यह practically चीज मैंने लाकर खड़ी कर दी, समझ में आ रहा है क्या बोल रहा आपको यही समझाने की, बताने की कोशिश करता हो, कि जिन्दगी में कभी भी हार मत मानो, जो मिलता है, जैसा मिलता है, एक्सेप्ट करके उसको आगे के लिए experience बनाके अपने अंदर induce कर लो, क्योंकि लाइफ के अंदर बहुत कुछ आएगा, बहुत लोग मिलेंगे, मिनिट का है, लाइफ को ऐसा बनाओ कि बिना किसी की help के, बिना किसी का सुने आगे बढ़ जाओ, बिना किसी का सुने आगे बढ़ जाओ, अपने आपको इतना जादा अंदर से enthusiastic बनाओ, इतना जजबा अपना strong रखो कि यार मेरे को तो करना ही है, ना वारी तो बात ही नही झाल झाल झाल